Hello friends, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Rising Ghorawal पर। मैं हूं आपका फ्रेंड परमेश्वर सिंह और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Python program to convert decimal number to Roman number, means decimal number को Roman नंबर में चेंज करने के लिए Python Program. तो सबसे पहले देखते हैं कि Roman numbers को राइट करने के लिए कौन से सिंबल्स का यूज़ किया जाता है। जैसे वन को राइट करने के लिए आई का यूज़ किया जाता है और फोर को राइट करने के लिए आई वी का यूज़ किया जाता है और फाइव को राइट करने के लिए वी का यूज़ किया जाता है और नाइन को राइट करने के लिए आई एक्स का यूज़ किया जाता है और टेन को राइट करने के लिए सिंपली एक्स का यूज़ किया जाता है और फोर्टी को राइट करने के लिए एक्स एल का यूज़ किया जाता है और फिफ्टी को राइट करने के लिए सिंपली एल का यूज़ किया जाता है और नाइन्टी को राइट करने के लिए सिंपली एक्स सी का यूज़ किया जाता है और हंड्रेड को राइट करने के लिए सी का यूज़ किया जाता है और फोर हंड्रेड को राइट करने के लिए सी डी का यूज़ किया जाता है और फाइव हंड्रेड को राइट करने के लिए सिंपली डी का यूज़ किया जाता है और नाइन हंड्रेड को राइट करने के लिए सिंपली सी एम का यूज़ किया जाता है और वन थाउजेंड को राइट करने के लिए एम का यूज़ किया जाता है। और इनका यूज़ करके नंबर्स को इस तरह से राइट किया जाता है, जैसे one two three four five six seven eight और आई एक्स से नाइन और एक्स से टेन और एक्स आई से एलेवन और एक्स डबल आई से ट्वेल्व, एक्स ट्रिपल आई से थर्टीन और एक्स आई वी से 14 और एक्स वी से 15 और एक्स वी आई से 16 और एक्स वी डबल आई से 17 और एक्स वी ट्रिपल आई से 18 और एक्स आई एक्स से 19 और एक्स एक्स से 20 और इसी तरह से एक्स एक्स वन से सॉरी एक्स एक्स आई से 21 और इसी तरह से एक्स एक्स डबल आई से 22 होगा और लास्ट में 30 को राइट करने के लिए यूज़ करेंगे ट्रिपल एक्स, ओके। और 31 को राइट करने के लिए ट्रिपल एक्स आई और 32 को राइट करने के लिए triple X double I, okay, इस तरह से यूज़ करेंगे। और 40 को राइट करने के लिए यूज़ करेंगे, 40 को राइट करने के लिए यूज़ करेंगे एक्स एल, ओके। और फिर 41 को राइट करने के लिए यूज़ करेंगे एक्स एल आई, ओके। और इस तरह से roman numbers को राइट करेंगे, ओके। देखिए कैसे कन्वर्ट करेंगे decimal नंबर को roman नंबर में। सपोज करिए मैंने एक वेरिएबल लिया है नम और यूज़र ने इनपुट किया है 12, ओके। और एक और मैं वेरिएबल लेता हूँ रोमन, ओके, और इसमें मैं स्टोर करता हूँ एम्प्टी स्ट्रिंग, ओके। तो हमें क्या करना होगा, इस नंबर को इंटीजर डिवीजन करना होगा, ओके। तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे डिवीजन करना। देखिए थाउजेंड से ये डिवाइड नहीं होगा, ओके, मीन्स डिवाइड करेंगे तो कुछ decimal पॉइंट में आंसर आएगा, तो वो आपको चाहिए नहीं, आपको इंटीजर डिवीजन करना है, ओके। तो इससे भी करेंगे तो ज़ीरो आएगा, ओके, इनसे भी करेंगे तो ज़ीरो आएगा। और फाइनली आप इस नंबर को टेन से डिवाइड करेंगे, टेन से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर वन आएगा, ओके। और जब इसका रिजल्ट वन आ रहा है तो आपको करना क्या है, आपको रोमन जो स्ट्रिंग है उसमें आपको कॉन्केटनेट करना है टेन को रिप्रेजेंट करने वाले रोमन सिंबल से, ओके। तो टेन को रिप्रेजेंट कर रहा है एक्स, ओके, तो इसमें एक्स को कॉन्केटनेट कर लेंगे, ओके। और फिर फिर से अब नंबर को रिमाइंडर कर लेंगे टेन से। ओके, तो अब नंबर में स्टोर हो जाएगा टू। ओके, यह हो गया स्टेप वन। देखिए स्टेप टू, अब स्टेप टू के लिए नम की वैल्यू हो गई टू और रोमन की वैल्यू है एक्स। ओके, और अब फिर से नम को डिवाइड करेंगे। ओके, और नम फाइनली डिवाइड होगा वन से। ओके, क्योंकि उसमें टू है, आप फोर से डिवाइड करेंगे तो कोई वैल्यू आएगी नहीं। ओके, जो कि जीरो से ग्रेटर हो। ओके, तो जब आप इसे वन से डिवाइड करेंगे तो इसका रिजल्ट आएगा टू। ओके, और जब इसका रिजल्ट टू आ रहा है तो आपको क्या करना होगा, इसमें आपने जो डिवाइड किया है, आपने वन से डिवाइड किया है, ओके, और इसका रिजल्ट आया है टू। ओके, तो जिस भी नंबर से आपने डिवाइड किया है उसके लिए जो सिंबल है उसे आपको इसमें कॉन्केटनेट करना है, और क्योंकि इसका रिजल्ट टू आया है इसलिए इसको टू टाइम इसको इसमें कॉन्केटनेट करना है। ओके, तो इसका रिजल्ट हो जाएगा एक्स आई आई। ओके, तो यह होगा ट्वेल्व का Roman number. ओके, सपोज करिए यूजर ने इनपुट किया 48, ओके, तो क्या होगा, इस नंबर को डिवाइड करेंगे 40 से। ओके, तो इसका रिजल्ट आ जाएगा वन। ओके, क्योंकि इसका रिजल्ट वन आया है तो 40 से मैंने डिवाइड किया है, तो 40 को रिप्रेजेंट करने वाले सिंबल को इसमें मुझे कॉन्केटनेट कर लेना है और 40 को रिप्रेजेंट करता है एक्स एल। ओके, तो मैं यहाँ पर ऐड करूँगा एक्स एल। ओके, और फिर मैं नंबर को 40 से ही रिमाइंडर कर दूंगा। ओके, और अब नम में जो वैल्यू स्टोर होगी वह होगी एट। ओके, देखिए स्टेप ऑन हो गया। और देखिए नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, अब जो नम है उसकी वैल्यू हो गई है एट। ओके, और फिर से इसको अब डिवाइड करना है, और अब देखिए टेन से डिवाइड होगा नहीं, नाइन से डिवाइड होगा नहीं, फाइनली ये फाइव से डिवाइड होगा। ओके, और फाइव से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर इसका रिजल्ट आएगा वन, और फिर से आपको रोमन इसमें आपको अपेंड करना है फाइव को रिप्रेजेंट करने वाले सिंबल से। फाइव को रिप्रेजेंट करता है वी। ओके, तो यहाँ पर ऐड करेंगे वी और रोमन की अब वैल्यू हो जाएगी X L X L V. Okay, और अब क्या करना होगा, फिर से इस नंबर को रिमाइंडर करके नंबर वेरिएबल में स्टोर कर लेना है। ओके, तो इसे 8 से रिमाइंडर करेंगे, सॉरी 5 से रिमाइंडर करेंगे तो इसका रिमाइंडर आएगा 3। ओके, तो नेक्स्ट स्टेप के लिए नम की वैल्यू कितनी है, 3 है, और इस नम को मुझे डिवाइड करना है। ओके, तो अब देखिए 3 को आप 4 से डिवाइड करेंगे तो जो भी रिजल्ट आएगा वो ग्रेटर देन 0 होगा नहीं, तो आपको डिवाइड करना होगा 1 से। ओके, जिससे कि जो रिजल्ट है वो ग्रेटर देन 0 आए। ओके, तो 1 से डिवाइड करेंगे इसको तो इसका रिजल्ट आएगा 3। ओके, क्योंकि डिवाइड करने पर इसका रिजल्ट 3 आया है इसलिए रोमन में अपेंड करना होगा उस सिंबल को जो 1 को रिप्रेजेंट करता है, 1 को रिप्रेजेंट करता है आई। ओके, तो यहाँ पर आई को इसमें कॉन्केटनेट करेंगे, लेकिन क्योंकि इसका रिजल्ट 3 आया है इसलिए 3 टाइम आई को इसमें कॉन्केटनेट करेंगे। ओके, और फिर अब इसकी वैल्यू हो जाएगी X L V triple I. Okay, तो ये होगा इसका रिजल्ट, मीन्स 48 को इस तरह से राइट करेंगे, 48 को इस तरह से राइट करेंगे रोमन नंबर में। ओके, और फिर से अब इस नंबर को 1 से रिमाइंडर कर देंगे तो अब इसका रिमाइंडर क्या आएगा, 0 आ जाएगा और यहाँ से जो स्टेप है वो एंड हो जाएगा। ओके, देखिए अब इसको प्रोग्राम में कैसे इंप्लीमेंट करेंगे। यहाँ पर मैं जो प्रोग्राम राइट करने वाला हूँ वह केवल उन्हीं नंबर्स को रोमन में चेंज करेगा जो लेस देन 3999 होगा। ओके, केवल उन्हीं को ये प्रोग्राम चेंज करेगा। ओके, तो देखिए इसे प्रोग्राम में कैसे इंप्लीमेंट करेंगे। मैंने ओपन किया पाइथन I D L E cell और यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ फाइल न्यू फाइल और ये देखिए न्यू फाइल आ चुकी है और अब मैं इसको सेव कर लेता हूँ। ओके, और यहाँ पर मैं चूज़ करता हूँ डॉक्यूमेंट्स और यहाँ पर मैं फाइल नेम टाइप करता हूँ D E C two Roman okay dot P Y और फिर मैं क्लिक करता हूँ सेव बटन पर और इस तरह से फाइल सेव हो चुकी है। तो यहाँ पर मैं यूज़र से इनपुट लूँगा number I N T input enter और नंबर यहाँ पर मैं राइट करता हूँ less than three nine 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 okay और यहाँ पर मैं चेक कर लेता हूँ if number is greater than sorry less than three nine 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 okay so मैं एक लिस्ट क्रिएट करता हूँ वैल्यू ओके और इसमें मैं वैल्यूज़ को स्टोर करता हूँ और यहाँ देखिए ओके यहाँ पर मैं वैल्यूज़ को स्टोर करता हूँ जो कि decimal वैल्यूज़ हैं okay thousand nine hundred five hundred four hundred hundred ninety fifty forty और टेन नाइन फाइव फोर और लास्ट में वन ओके और फिर मैं एक और लिस्ट क्रिएट करता हूँ सिंबल की ओके और इसमें मैं स्टोर करता हूँ रोमन सिंबल्स को ओके तो थाउजेंड के लिए यूज़ होगा एम ओके और नाइन हंड्रेड के लिए यूज़ होगा सी एम ओके और फाइव हंड्रेड के लिए यूज़ होगा डी और फोर हंड्रेड के लिए सी डी और हंड्रेड के लिए यूज़ होगा सी और नाइन्टी के लिए यूज़ होगा एक्स सी और फिफ्टी के लिए यूज़ होगा एल और फोर्टी के लिए यूज़ होगा एक्स एल और टेन के लिए यूज़ होगा एक्स और नाइन के लिए यूज़ होगा आई एक्स और फाइव के लिए यूज़ होगा वी और फोर के लिए यूज़ होगा आई वी और फाइनली वन के लिए यूज़ होगा आई ओके इस तरह से मैं सिंबल्स को स्टोर कर ले रहा हूँ और अब मैं यहाँ पर एक वेरिएबल लेता हूँ रोमन ओके और इसमें मैं स्टोर करता हूँ एम्प्टी स्ट्रिंग और एक और मैं वेरिएबल लेता हूँ आई और उसमें मैं असाइन करता हूँ ज़ीरो ओके और फिर मैं यूज़ करता हूँ loop while num is greater than zero, means जब तक नंबर की वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो हो। ओके, देखिए यहाँ तक, यहाँ पर मैंने जो स्टेप्स राइट किया है, जब तक नंबर की वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो है तब तक मैंने ये स्टेप राइट किया है। ओके, तो इसी तरह से यहाँ पर भी राइट करना होगा। Okay, while num is greater than zero then div divide करना है किसको, नंबर को, इंटीजर डिवीजन करना है किससे, वैल्यू, कौन सी वैल्यू जो कि इस वैल्यू लिस्ट में स्टोर्ड है। ओके, तो यह पहले फर्स्ट जो वैल्यू है उससे डिवाइड करेगा। ओके, क्योंकि आई की वैल्यू ज़ीरो है तो इसका इंडेक्स नंबर ज़ीरो है, तो इसको फर्स्ट वैल्यू से ये डिवाइड करेगा। ओके, और जो रिजल्ट आएगा वो div में स्टोर हो जाएगा। ओके, और फिर मैं एक और लूप यूज़ करता हूँ div, while div greater than zero, जब तक div की वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो होगी। ओके, मीन्स अगर div की वैल्यू ज़ीरो होगी तो ये लूप वर्क ही नहीं करेगा। ओके, तो क्या होगा, ओके, जैसे देखिए यहाँ पर आप देख लीजिए, जैसे इसको डिवाइड करेंगे 48 को 1000 से, तो क्या रिजल्ट आएगा, ज़ीरो आएगा, तो ये लूप वर्क ही नहीं करेगा। ओके, और फाइनली जब मैं इसको 40 से डिवाइड करूंगा तो ही इसका रिजल्ट क्या आएगा, वन आएगा, और जो कि ग्रेटर देन ज़ीरो होगा तो फिर ये लूप वर्क करेगा। ओके, और फिर क्या होगा, अब मुझे जो रोमन स्ट्रिंग है उसमें कॉन्केटनेट करना है सिंबल को जिससे ये डिवाइड हुआ है। ओके, तो सिंबल और यहाँ पर मैं राइट करता हूँ आई। ओके, तो जिस इंडेक्स नंबर से ये डिवाइड हुआ होगा उसी इंडेक्स पर उसको रिप्रेजेंट करने वाली वैल्यू इसमें स्टोर्ड है। ओके, तो वह इसमें कॉन्केटनेट हो जाएगी। ओके, और उतनी बार जितना कि यहाँ पर रिजल्ट आया होगा, यदि रिजल्ट वन है तो वन टाइम कॉन्केटनेट होगा, और यदि रिजल्ट टू होगा तो टू टाइम कॉन्केटनेट होगा। ओके, और फिर मैं यहाँ पर जो div है उसकी वैल्यू को रिड्यूस कर देता हूँ। ओके, माइनस वन। ओके, और फिर मैं यहाँ पर ऐड करता हूँ num assign num reminder वैल्यू आई ओके उसी नंबर से रिमाइंडर करके नम की वैल्यू को चेंज कर लेंगे और फिर मैं आई की वैल्यू को इंक्रीज कर देता हूँ। ओके और अब मैं प्रिंट कर लेता हूँ। ओके यहाँ इस लूप से बाहर आने के बाद। ओके वाइल लूप से बाहर आकर के अब मैं प्रिंट कर लेता हूँ रोमन वैल्यू। ओके और यहाँ पर मैं राइट करता हूँ वेरिएबल रोमन। ओके और फिर मैं यहाँ पर राइट करता हूँ इल्स। ओके इस इफ़ के लिए। ओके यदि नंबर लेस देन 3999 नहीं हुआ तो मीन्स इससे ग्रेटर हो गया तो क्या होगा, तो प्रिंट होगा print sorry enter number less than 3999। Okay इस तरह से ये प्रोग्राम कंप्लीट हो चुका है। अब मैं इसे फिर से सेव कर लेता हूँ। ओके और अब मैं इसको रन करता हूँ। ओके देखिए यहाँ पर मैं एंटर करता हूँ 48। ओके और देखिए इसका रिजल्ट आ गया है। और ये देख लीजिए यहाँ पर मैंने जो आपको बताया था वही रिजल्ट है। ओके देखिए X L V triple I. Okay और मैं एक बार इसको फिर से रन कर लेता हूँ। ओके और इस बार मैं एंटर करता हूँ 12। ओके देखिए इसका भी रिजल्ट आ गया। ओके और मैं इसको फिर से रन करता हूँ और इस बार मैं एंटर करता हूँ 157। ओके तो देखिए इसका भी रिजल्ट आ गया। ओके देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक है। एक्चुअल में ये प्रोग्राम 3999 तक के नंबर्स को चेंज कर सकता है। ओके तो यूज़र को 4000 से लेस देन नंबर एंटर करना है। ओके यहाँ पर जो रेंज है मैं चेंज कर देता हूँ, इसको मैं 4000 पर सेट कर देता हूँ। ओके अब ये सही है और अब मैं इसको फिर से रन करता हूँ। ओके और ये देखिए रिजल्ट आ गया और यहाँ पर मैं एंटर करता हूँ 3999। ओके और फिर मैं एंटर की प्रेस करता हूँ। ओके तो देखिए इसका इसने सही रिजल्ट दिया है। ओके देखिए 3000 के लिए 3 टाइम इसने एम ओके राइट किया है और देखिए फिर 900 के लिए तो 900 के लिए सी एम, तो इसने देखिए सी एम राइट किया है। ओके और फिर 90 के लिए एक्स सी, तो देखिए इसने एक्स सी राइट किया है। ओके और फिर 9 के लिए इसने आई एक्स राइट किया है। ओके और इसने किसी भी रूल्स का वायलेशन नहीं किया है। ओके तो बिल्कुल करेक्ट प्रोग्राम है। ओके।
लेकिन ये 4000 को डील नहीं कर सकता है क्योंकि उसके बाद के नंबर्स को राइट करने के लिए बार का यूज़ करते हैं। ओके ओके फ्रेंड्स, तो ये बिल्कुल करेक्ट प्रोग्राम है, इसे आप नोट कर लीजिए। ओके ओके फ्रेंड्स, तो इस तरह से वीडियो कंप्लीट हो चुकी है। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.